जी हाँ, नमस्कार दोस्तों बात करेंगे Post Office Recruitment Notification 2022 के बारे में जैसे कि साफ साफ लिखा हुआ है यहाँ पे Postman, Mail Guard, Multitasking जो Group D में आते हैं उनकी सीधी भरती हैं पे यह निकली हुई यह exam नहीं होगा, direct recruitment है 15,500 से लेके 37,500 तक यहाँ पे salary divided है क्योंकि 15,500 के आसपास जो salary रहेगी वो MTS की वही Postman सोरी यहाँ पे, जो Postman में अपर वाली post है Postmaster वाली post है, उसमें 35,000 के आसपास यहाँ पे starting salary 30,000, 2022 इसकी last date है योग्यता कि एगर मैं बात करूँ, 10th class अगर आपने कर रखा है दोस्तों भी बात कर लेते हैं, यहाँ पे Post Office Recruitment के डिटेल्स के बारे में सबसे पहले मैं बता दूँ, यहाँ पे जो vacancy है इसमें यहाँ पे जो total number of vacancies है, वो कितनी है तो यह देख सकते हो, Postmaster वाली जो vacancy है उसमें 8,571 पद है वहीं यहाँ पे Post Mail on Mail Guard और MTS वाली जो पद है वहाँ पे 17,121 के सी जो vacancy है वो group wise vacancy होगी, इसके अलावा total number of vacancies है, 25,500 तयांस है यह आप देख सकते हो, तो ज्यादा vacancies यहाँ पे 17,000 के आसपास Post Mail, Mail Guard और Multitasking में divided है इसमें भी यहाँ पे, यहाँ पे एक तरीके से डिवाइड होगा और वो इसके अलावा केवल और केवल Postmaster की 8,591 यानि की साड़े 8,000 के आसपास vacancy है इसके अलावा नीचे में बता देता हूँ, जो IOC मा रहेगी वो 18-40 साल रहेगी, 10-12 यहाँ पे sectioning की योग गेता है, इसके अलावा यहाँ पे जो graduation है, वो Postmaster वाली Post के लिए है, इसके अलावा OBC और सामन्य के लिए फीस्क देख लिए आप 2500 रुपे, 200 रुपे और 80 रुपे यहाँ पे ACST वालों के लिए है, और जो वेतन है यह यहाँ पे उपर लिखाओ है साफ साफ 15,000 से 37,700 रुपे के बीच में, तो यहाँ पे 15,000 के आसपास के जो salary वो MTS वालों की है और 37,700 के आसपास जो vacancy जा रही है, वो यहाँ पे Postmaster वाली Post के लिए, इसके अलावा नीचे यहाँ पे date दिखा रुकिए, date में बताता हूँ आपको, 10-10-2022 यह ध्यान रखना दोस्तों, आवेदन तिथी शुरू करने वाली जो तिथी है, वो 10-10-2022 है, जो कि 30-10-2022 इसके last date रहेगी Post.in पे आपको जाके यहाँ पे apply करना पड़ेगा, या फोरम डाउनलोड करके वैसे भी आप submit करवा सकते हो, क्या-क्या requirement है नीचे, जो most important documents है, उसके list दे रखिए और आपका notification link नीचे दे रखा, वहाँ पे भी जाके आप check कर सकते हो धन्यवाद दूस्तों, वीडियो देखने के लिए